जय हिंद, नमस्कार, वेलकम आपको, वेलकम प्यारे दोस्तों। तो आज आप लोगों के लिए एक जैसे दे रहा हूं, मैं हकीकत पर हो गया है, तो जिस कारण से कुछ क्लास बस इस मंथ तक एडजस्ट करिए, 30 तारीख तक। 30 तारीख के बाद फिर से मैं आपके बीच में लाइव रहूंगा। बस एक्चुअली क्लासेस ऑफलाइन भी हो तो अब बढ़ गया है। प्यारे दोस्तों प्लीज मैनेज करिए, मैं आपको पूरा डिटेल्स में एक एक टाइप का एक एक चीज मैं, मैं बताऊंगा और बहुत नंबर सिस्टम्स का ठीक है, टोटल नंबर ऑफ मतलब total find of prime factorisation, कुल अभाज्य गुणनखंडों की संख्या। केवल मैथ्स पढ़ने आते हैं, मैं उनको पचपन सौ रुपये फीस लेता हूँ, पैंसठ सौ रुपये फीस लेता हूँ, ठीक है। अर्थमेटिक करेगा तो वहाँ पर पैंसठ सौ है और अगर अर्थमेटिक करेगा तो पचपन सौ है, ठीक है। मतलब अगर आप सब हैं। तो हेलो हेलो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं किसी को? कुल अभाज्य गुणनखंडों की संख्या क्लियर है? अब यहाँ पर ध्यान देना है आपको कुल अभाज्य गुणनखंडों की संख्या ज्ञात करने के आधार पर। हेलो हेलो, सबसे बड़ी चीज़, एक इंपॉर्टेंट चीज़ आपको यहाँ पर ये चीज़ ध्यान देना है कि सर अगर कोई भी संख्या, अगर मान लीजिए मैं नॉर्मल वहाँ पर मैं छः के बारे में बोलूँगा कि अगर ये छः है तो छः को हम किससे किससे डिवाइड कर सकते हैं? आप बोलेंगे सर सबसे पहले तो वहाँ पर दो से डिवाइड करेंगे, क्योंकि प्राइम फैक्टराइजेशन कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि सर प्राइम फैक्टराइजेशन कहने का मतलब ये है कि सबसे पहले वह प्राइम नंबर से ही डिवाइड होगा, तो एक से डिवाइड कभी नहीं कर सकते, ये कभी बेवकूफ़ी मत करिएगा। सबसे पहले हम लोग वहाँ पर दो से अगर डिवाइड करेंगे, दो से अगर छः को डिवाइड करते हैं दो तिया छः, तो हम बोलेंगे यार छः का जो टोटल प्राइम फैक्टर है वो छः का टोटल प्राइम फैक्टर कितना है, तो आप बोलेंगे सर दो गुना तीन है। ये आप बोलेंगे सर सही है बात है।
हम बोलेंगे सर आठ का प्राइम फैक्टर क्या है, तो आप बोलेंगे सर आठ को अगर प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे तो सबसे छोटा प्राइम नंबर कितना होगा, दो होगा। अगर दो से अगर करेंगे तो सर यहाँ पर चार जाएगा, फिर दो से अगर हम चार को करेंगे तो यहाँ पर दो होगा। इन कंडीशन से अगर देखेंगे कि आठ का टोटल प्राइम फैक्टर यहाँ पर हो जाएगा तो दो गुने दो गुने दो हो जाएगा। कहने का मतलब आठ इज इक्वल टू यहाँ पर कह सकते हैं दो का क्यूब। तो total number of prime factor जो हो जाएगा, ये देखिए यही यही प्राइम फैक्टर कहलाते हैं। जो प्राइम नंबर हैं मेरे बच्चों, आप लोगों को प्राइम नंबर के बारे में पूरा डिटेल में पहले से ही बता चुका हूं कि सर प्राइम नंबर होता क्या है, उसी को ही प्राइम फैक्टराइजेशन कहते हैं। अगर क्वेश्चंस कभी भी अगर ये दे दे कि सर अगर 100 वहां पर मान लीजिए 143 दे दे कि सर ये 143 है, तो आप इसका प्राइम फैक्टर बोलेंगे सर इसका प्राइम फैक्टर दो ही हो सकता है। यहाँ पर ध्यान दीजिए, क्योंकि एक नंबर 11 होगा और दूसरा नंबर यहाँ पर, एक बात आप लोग बताइए, अगर मैं 11 से डिवाइड करूंगा तो ये कितना होगा, 13 होगा। यही दो नंबर हैं जो प्राइम नंबर हैं, क्योंकि अगर 143 को अगर हम डिवाइड करेंगे तो अगर वहां पर वन से तो डिवाइड कर ही नहीं सकते हैं, टू से ये डिवाइड होगा ही नहीं, थ्री से डिवाइड नहीं होगा, फोर से डिवाइड नहीं होगा, फाइव से डिवाइड नहीं होगा, सिक्स से डिवाइड नहीं होगा, सेवन से डिवाइड नहीं होगा, एट से डिवाइड नहीं होगा, नाइन से डिवाइड नहीं होगा, टेन से डिवाइड नहीं होगा। तो डायरेक्टली वो डिवाइड जो होगा वह संख्या वहां पर जाएगा, वो लास्ट संख्या जाएगा ग्यारह। अगर ग्यारह से डिवाइड बचेगा तो वो बचेगा तेरह, और तेरह को ही तेरह से अगर डिवाइड करेगा तो यहाँ पर आएगा वन। तो इन कंडीशन में total number of prime factors इनके जो आएंगे तो उसी को आज हम लोग यहाँ पर पूरी अच्छी तरीके से डिस्कशन करेंगे। अभी तो मैं एकदम छोटा छोटा क्वेश्चन ले रहा हूँ, अभी मैं बहुत बड़ा बड़ा क्वेश्चन का एग्जाम्पल मैं दूंगा। आप इन सभी क्वेश्चन का आप लोग प्लीज स्क्रीन शॉट आउट ले लीजिएगा या तो आराम से आप लोग लिख लीजिएगा। अब मैं यहाँ पर बताने चाह रहा हूँ कि सर अगर मैं बारह को अगर मैं लेता हूँ, एक छोटा सा क्वेश्चन मैं लेता हूँ कि सर अगर ये बारह है, अगर बारह का टोटल अगर प्राइम फैक्टर अगर करते हैं तो दो से अगर हम बारह को अगर डिवाइड करेंगे तो हो जाएगा छः, दो से अगर हम छः को डिवाइड करेंगे तो हो जाएगा तीन, और तीन को अगर तीन से डिवाइड करेंगे तो हो जाएगा वन। डिवाइड करें या ना करें, that means total prime number से आपको मतलब है, टोटल नम, टोटल प्राइम नंबर से आपको मतलब है, total number of prime factors. तो यहाँ पर total number of prime factor एक एक दो दो एक तीन, तो यहाँ पर हम बोलेंगे सर तीन होगा। लेकिन आपको अगर इससे बड़ा क्वेश्चन दे देगा कि सर अगर इससे बड़ा क्वेश्चन दे देगा तो हम लोग कैसे करेंगे, इससे बड़ा क्वेश्चन दे देगा तो हम लोग कैसे करेंगे। जैसे मान लीजिए अगर क्वेश्चन बहुत बड़ा बड़ा दे देगा, अभी मैं क्वेश्चन का एग्जाम्पल मैं दे रहा हूँ, अगर और मैं एक ले लेता हूँ कि सर छत्तीस का टोटल प्राइम फैक्टर बताइए। अभी मैं जानबूझ के छोटा एग्जाम्पल ले रहा हूँ, दो से अगर मैं करूंगा तो ये हो जाएगा अट्ठारह, दो से करूँगा हो जाएगा नौ, तीन से करूँगा हो जाएगा ये तीन। अगर टोटल नंबर ऑफ अगर प्राइम फैक्टर्स अगर निकालेंगे तो यहाँ पर देखिए कि एक प्राइम फैक्टर एक हुआ, दूसरा प्राइम फैक्टर दो, मतलब ये तीसरा प्राइम फैक्टर, ये चौथा प्राइम फैक्टर, ठीक है। तो टोटल नंबर हम कहेंगे कि total number of prime factor जो 36 का होगा, total number of prime factor जो होगा वो कितना होगा, तो आप बोलेंगे सर कितना होगा, चार होगा। Total number of prime factor कितना होगा, चार होगा। कोई बंदे को किसी को प्रॉब्लम कहीं पर किन्हीं बंदे को कोई दिक्कत है तो बताइएगा। अब मैं आपको एक नोट करके बताना चाहूँगा कि एकदम ध्यान से रखिएगा कि जो एक लाइन में आपके पास आंसर आ जाएगा वो क्या है, ये बात मैं बता रहा हूँ। अगर कोई भी नंबर का अगर total number of prime factors अगर निकालना है, that means if any number to find total number of prime factorizations, मतलब कहने का मतलब हिंदी से कुल अभाज्य गुणनखंडों की अगर संख्या अगर ज्ञात करनी है तो इन कंडीशन में प्यारे दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, तो इन कंडीशंस में हम लोग यहाँ पर इस चीज़ का प्रयोग करेंगे। यदि मान लीजिए अगर कोई संख्या जो है, अगर कोई नंबर जो है, अगर कोई नंबर अगर इस फॉर्म में लिखा गया है x to the power a गुने y to the power b गुने z to the power c, if any number in the form of x to the power a in y to the power b and z to the power c, अगर ये इस फॉर्म में अगर लिखा गया है देन तो टोटल जो होगा, ध्यान दीजिएगा, तो टोटल जो होगा total number of prime factorization या तो prime factors is equal to जो होगा, तो total number of prime factors जो होगा यहाँ पर बच्चों ध्यान से देखिएगा, तो total number of prime factors is equal to होगा, यहाँ पर ध्यान से देखिएगा क्या हो जाएगा, a plus b plus c, a plus b plus c होगा, मतलब यहाँ पर इन तीनों का योग होगा। अब मेरे कहने का मतलब ये है, मेरे कहने का मतलब ये है कि अगर ये 12 है तो 12 को हम लोग लिख सकते हैं यार 2 का स्क्वायर, अगर 2 का स्क्वायर गुने 3 लिख सकते हैं, तो यहाँ पर देखेंगे कि total number of prime factor जो होगा, total number of prime factor जो होगा, तो यहाँ पर घातांक जो होगा 2 और 1 दोनों को अगर हम प्लस कर देंगे तो 2 प्लस एक इज इक्वल टू हो जाएगा 3। इस बात को ध्यान रखना है कि 2 और 1 जो हो जाएगा क्या हो जाएगा 3, ठीक है।
हो जाएगा। तो नंबर वहाँ पर प्राइम नंबर फैक्टर्स और टोटल यहाँ पर निकल जाएगा। अब मैं छोटा सा एग्जांपल देता हूँ कि 36 अब हम बोल रहे हैं कि यार 36 का वहाँ पर total number of prime factor निकालो। अभी मैं छोटा ही दे रहा हूँ। अगर हम बोलेंगे कि 36 को क्या लिख सकते हैं, तो चार गुने नौ, और चार गुने नौ को क्या लिख सकता हूँ, दो का पावर चार और तीन का स्क्वायर। तो total number of prime factor मैंने क्या बोला था कि पावर को जोड़ दो ना यार, total number of prime factor. अगर टोटल नंबर ऑफ अगर प्राइम फैक्टर अगर निकालना है तो यहाँ पर देखिए घातांक में चार है और यहाँ पर दो है, तो क्या हो जाएगा चार प्लस दो इज इक्वल टू छः। आप निकाल के भी देख लीजिए, ठीक है। छत्तीस को अगर हम निकालेंगे, अगर छत्तीस को अगर सबसे पहले प्राइम से अगर निकालेंगे तो दो, दो से अगर हम करेंगे तो अठारह, फिर दो से करेंगे तो हो जाएगा नौ। यार ये मैं गलत लिखा क्या, हाँ दो का स्क्वायर हो जाएगा ना, चार होगा यहाँ पे, तीन, तीन का यहाँ पर तीन, तो ये केवल आंसर जो हो जाएगा वो कितना आंसर हो जाएगा, तो छः, तो छः आपका राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे। Total number of prime factors, तो ये चार है, तो चार आपका राइट आंसर होगा, मतलब फोर होगा ना। थोड़ा कहीं मिस्टेक हो जाता है बोलते बोलते। अब क्वेश्चन अगर दे देगा क्या, यहाँ पर ध्यान से देखिएगा कि सर क्वेश्चन दे देगा 121 गुना 25। सर 121 गुना अगर 25 अगर दे दे तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, तो हम लिखेंगे सर 11 का होल स्क्वायर और 5 का होल स्क्वायर 25। तो यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ फैक्टर अगर निकालना है कि total number of prime factor अगर निकालना है, एकदम आराम से निकालिए। Total number of prime factors अगर निकालना है तो दोनों का घातांक क्या कर दीजिए, जोड़ दीजिए, तो दो प्लस दो इज इक्वल टू चार, तो हमारा आंसर हो जाएगा चार।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन वहाँ पर डिस्कस करेंगे, प्यारे बच्चों ध्यान से देखेगा कि सर अगला सवाल क्या हो सकता है कि सर अगला सवाल क्वेश्चन अगर दे दे कि सर 121 गुना 125 गुना 36 गुना 12, अब ये भी दे दे कि यार इतना बड़ा अगर दे दे कि सर इसका total number of prime factorisation बताइए कि मतलब कुल कितने अभाज्य गुणनखंडों की संख्या होगी, ये आप बताइए। तो हम बोलेंगे यार एक ये कितना है, इतना है। हम बोलेंगे यार ये 121 है तो हम इसको लिख सकते हैं 11 का होल स्क्वायर। ये क्या है कि मैं इसको लिख सकता हूँ पाँच का क्यूब। इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, यहाँ पर ध्यान देना कि यार ये छत्तीस है तो हम लिख सकते हैं दो का होल स्क्वायर इंटू तीन का होल स्क्वायर। कहने मतलब दो का होल स्क्वायर चार हो जाएगा, तीन का होल स्क्वायर नौ हो जाएगा। और बारह को हम लोग क्या लिख सकते हैं, तो हम बोलेंगे सर ये चार लिख लो, दो का होल स्क्वायर, और आप लिख लो यहाँ पर तीन, चार दिया वहाँ पर। अब टोटल यहाँ पर अगर देखेंगे कि यार एक यहाँ पर बेस जो है ग्यारह है, तो ग्यारह का होल स्क्वायर ग्यारह का यहाँ पर हो जाएगा, पाँच यहाँ पर और कोई नहीं है तो पाँच का क्यूब का पाँच का क्यूब ही हो जाएगा। दो यहाँ पर दो का स्क्वायर है, दो का स्क्वायर यहाँ पर भी है तो दो का पावर चार हो जाएगा, दो का पावर चार। तीन का स्क्वायर यहाँ पर भी है, तीन का पावर एक यहाँ पर भी है, तो दो और एक यहाँ पर कितना हो जाएगा तीन, तो कहने का मतलब तीन का पावर वहाँ पर कितना हो जाएगा तीन। तो total number of prime factor अगर हम निकालेंगे तो total number of prime factors अगर निकालेंगे तो दो और एक तीन, तीन और चार सात, सात तीन दस। तो इन कंडीशन में अगर यहाँ पर देखेंगे कि total number of prime factor अगर निकालते हैं तो यहाँ पर ये दो और ये तीन, तीन और चार, ये तीन हो जाएगा, दो तीन पाँच, पाँच और चार कितना हो जाएगा नौ, नौ तीन बारह। तो total number of prime factor कितना हो जाएगा बच्चों बारह। ये बारह आपका राइट आंसर हो जाएगा, ये बारह आपका राइट आंसर हो जाएगा। आप लोग वहां पर ध्यान से देखिएगा। अब आगे हम लोग वहां पर डिस्कस करेंगे प्यारे बच्चों, ध्यान से देखिएगा। अब कोई भी नंबर क्वेश्चन यहाँ पर अगर दिया जा सकता है कि सर क्वेश्चन क्या है, सो अगर क्वेश्चन अगर इस तरीके से दे दे कि सर यहाँ पर 132 देख लीजिए, यहाँ पर क्वेश्चन 125 देख लीजिए, यहाँ पर क्वेश्चन और मैं जटिल में कर रहा हूँ एक सौ छप्पन देख लीजिए, यहाँ पर क्वेश्चन अगर आप देख लीजिए सर 35 देख लीजिए, यहाँ पर क्वेश्चन सर आप 75 देख लीजिए, तो इसका total number of prime factorisation बताइए ये क्या होगा। So what will the total number of prime factorisation, आप लोग बताइए। तो आप जाहिर सी बात इसको बोलेंगे कि सर इसको हम लोग 132 को हम लोग तोड़ सकते हैं ग्यारह गुने बारह। ग्यारह तो एक पहले से प्राइम फैक्टर है, प्राइम वहां पर नंबर है, और हम 12 को तोड़ सकते हैं दो का होल स्क्वायर मतलब चार गुना तीन, चलो भैया इसको वहाँ पर लिख लीजिए, यही लाइन आपको वहाँ पर बेड़ा पार करेगा। 125 है तो 125 को हम लोग डायरेक्टली लिख सकते हैं सर पाँच का क्यूब। जो प्राइम नंबर में जा रहा है उसको सेट कर दीजिए। एक सौ छप्पन है तो एक सौ छप्पन को हम लोग लिख सकते हैं बारह गुने तेरह, जिसमें तेरह प्राइम नंबर है तो तेरह को लिख लीजिए आप। लेकिन बारह को लिखने के लिए हमको वहाँ पर दो का स्क्वायर लिखना पड़ेगा, फिर चार लिखना पड़ेगा। पैंतीस, पैंतीस को हम लोग सात गुने पाँच लिख सकते हैं, हाँ सही है, सात गुने पाँच लिख सकते हैं। पचहत्तर को हम लोग वहाँ पर क्या लिख सकते हैं यार, पचहत्तर को लिख सकते हैं तीन गुने पाँच गुने तीन, पंद्रह पचास पचहत्तर, मतलब पाँच का होल स्क्वायर। अब यहाँ पर देखना है कि total number of prime factor निकालना है। अगर total number of prime factor निकालना है, अगर total number of prime factor निकालना है तो यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, ग्यारह ग्यारह का पावर एक और तीन का पावर एक, मेरी बात को समझिएगा, ग्यारह का पावर एक और तीन का पावर एक, पाँच का पावर तीन, तेरह गुने दो का स्क्वायर चार, सात गुने पाँच, पाँच का स्क्वायर गुने तीन। तो नंबर ऑफ टोटल अगर प्राइम फैक्टर निकालेंगे तो यहाँ पर एक हो जाएगा, एक और दो हो जाएगा तीन, तीन और एक हो जाएगा चार, चार तीन सात, सात और एक हो जाएगा आठ, आठ और दो दस, दस और एक वहाँ पर हो जाएगा ग्यारह, ग्यारह और एक वहाँ पर हो जाएगा बारह, बारह और एक तेरह, तेरह, तेरह और दो पंद्रह, पंद्रह और दो वहाँ पर पंद्रह और एक वहाँ पर कितना होगा सोलह। एक बार हमने एक बार जल्दी में कर दिया है, ठीक, एक बार फिर से देख लीजिए, केवल पावर को ही जोड़ना है, इसके बाद वाले में वहाँ पर कंफ्यूजन होता है, ठीक है, भाजकों का योगफल या तो वहाँ पर अभाज्य गुणनखंडों, ये केवल संख्या ज्ञात करना तो केवल काउंट कर दीजिए। एक, एक और दो कितना हो जाएगा तीन, तीन और एक चार, गलती हमसे भी हो सकता है, देख लीजिए, एक दो तीन, तीन और एक चार, चार और एक पाँच, पाँच पाँच और एक छः, छः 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 छः, छः और दो आठ, आठ एक नौ, नौ एक दस, दस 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 एक ग्यारह, ग्यारह और दो तेरह एक चौदह, सही है ना? गलती तो कहीं नहीं है, गलती होगा तो एक बार कमेंट करके आप लोग बताना, गलती तो नहीं होना चाहिए। मैं थोड़ा बड़ा क्वेश्चन ले लिया, एक तो तीन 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 एक चार, चार और तीन, यहाँ पर देखो, यहाँ पर गलती होगा, चार तीन सात, सात और एक आठ, आठ और दो दस, दस एक ग्यारह, ग्यारह एक बारह, बारह एक तेरह, तेरह दो पंद्रह, पंद्रह एक सोलह। सबसे पहला वाला आंसर सही है, सोलह आपका आंसर सही है, यहाँ पर मैंने तीन छोड़ दिया था, ठीक है। कहीं पर किसी बच्चे को कोई भी दिक्कत है तो बताइएगा आप लोग, कहीं पर किसी भी बंदे को कोई भी प्रॉब्लम है तो।
तो इस तरीके से कई भी क्वेश्चन दिए जा सकते हैं। आप देखिए मैं टोटल में बता दिया हूँ, कुछ मैं होमवर्क दे रहा हूँ जो आप लोग वहाँ पर बना के कमेंट भी कर सकते हैं। मैं दे रहा हूँ सर पच्चीस गुना एक सौ पच्चीस गुना बत्तीस, इसके total number of prime factor बताओ। दूसरा आप मुझे बता दो कि सर 125 गुने 121 गुने बत्तीस, इसका total number of prime factor बताओ। तीसरा वहाँ पर बता दो कि सर 25 गुने 145 गुने वहाँ पर 35, इसका total number of prime factor बताओ। चौथा अगर हम लोग देखेंगे कि सर 125 गुने 121 गुने 12 गुने 15, इसका total number of prime factor बताओ। क्वेश्चन नंबर पाँच अगर देखते हैं कि सर 35 गुने अगर 12 गुने 14 गुने 13 गुने, नहीं तो देना चाहिए इतना वो ख़राब क्वेश्चन, लेकिन मैं दे दे रहा हूँ। पंद्रह गुने दो सौ छप्पन, इसका total number of prime factor बताओ। आप सभी बच्चे लोग इसका वहाँ पर कमेंट करके ज़रूर बताना। हाँ? तो ये total number of prime factorizations का हम लोग सेशंस को ख़त्म किए। इसके लिए बढ़िया से देखिए, आराम से समझिए, मेरे कहने का क्या मतलब है, मेरे बताने का क्या मतलब है, उसको बढ़िया से समझने का प्रयास करिए। उसके बाद हम लोग अगले वीडियो में मुलाकात करेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, नमस्कार, धन्यवाद, थैंक यू. इन सभी चीज़ को वहाँ पर आराम से आपको बताना है, ठीक है। एकदम एक एक चीज़ को वहाँ पर ध्यान से देखना है और एक एक चीज़ को आपको वहाँ पर आराम से बताना है।